हेलो फ्रेंट्स, मैं गुर्वी निनना और आपका मेले चैनल पर सब्सक्राइब आज में बताऊंगे कैसे हम एड़ प्लांट और जिल्जल से अपना पेस्टाइक मना सकते हैं तो सुन्दे में अधीब लग रहा है तो ऐसा नहीं है यह हमारे स्कीन के लिए बहुत ही ज्यादा होता है इसमें वाइटामीन सी बहुत ही ज्यादा होता है ऐसा क कोस्मेटिक परड़क्त भी अवेलेबल हैं जैसी कि पेसमास्क, फेस्ट क्रब, पेस्टाइक यहां तक यह सब पेस्टाइक बहुत ही ज्यादा उफेक्टी ओक है तो अगर हमने मेरे चैनल के अभी तक स्ब्सक्राइब नहीं किया तो प्लिस सब्सक्राइब कर दीजीएग तो friends उसके लिए हमें चाहिए fresh eggplant ठीक है तो अभी आपनी क्या करने है इसका smooth सा paste बनाने है यह रहा हमारा paste तो मैंने क्या क्या था इसको छोट-छोट टुकनों में काट कर grinder में इसमें थोड़ा सा आप ऐसी कीजिए को rose water add कर दीजिएगा तो इससे easily हमारा जो paste है वो बन जाएगा तो ऐसे एक paste पर त्यार कर लीजिए और उसके लिए लेंगे हमें खाली बाउल और उसमें एक चमच paste डाल देते और उसके बाद इसमें डालेंगे बेसन बेसन भी होता है जो हमारी skin को instant glow देता है हमारी skin के ओपर जो suntan उसको remove करता है हमारी skin को bright and glowing बनाता है और उसमें डालेंगे दहीं दहीं जो होता है हमारी skin को refresh करता है और मैं घरवाला ही यूज़ कर रही है आप भी चाहिए घरवाला ही यूज़ कीजिएगा क्योंकि घरवाली बनी चीज़ों के तो मज़ा ही अलग होता है दहीं जो होता है हमारी skin के ओपर जो suntan होती है और हमारी dark sports होती है pigmentation होती है उनको light करता है और हमारी skin को bright बनाता है और उसके बाद हम इसमें एड़ करेंगे honey हनी जो हता है हमारी skin के ओपर जो normal हमारा oil balance होता है उसको maintain करता है और हमारी skin को glowing मनाता है तो थोड़ा सा हनी डाल दीजिए इसमें और इन सभी चीज़ों अच्छे से mix कर लीजिए तो यह देखिए अच्छे से mix हो गया और अब हम इसको अपनी skin के ओपर apply करें यह हमारा face mark तो अच्छे से इसको अपनी skin के ओपर apply कर लीजिए आपके अब तो brush का use भी कर सबसे है लेकिन मैं अपनी finger से ही अपने face के ओपर apply करूँ गी आप अच्छे से apply होगे आपने इसी सिर्फ 10 या 15 मिनट के लिए से सूखने के लिए शूर दीएगा और उसके बाद इसको wash कर लीए तो दीखिए friends मैंने अपना face mark अच्छे से कर लिए तो आप इस face mark को जूरूर यूज कीजिएगा क्योंकि इससे क्या होता है जो हमारी जो डलना से जो dry है या फेस के ऊपर जो हमारे aging science है जाकि की wrinkles, fine lines और dark spot है वो दीड़ेज डिड़े रिड्यूर्स होते चाहेंगे तो आपकी skin इस फिर्फेर और glowing बन जाएगी तो आप इस face mark को हक्ते में दो बढर जूरूर यूज कीजिएगा और उसके बाद के जरुजर्ट है प्लीस मेरे साथ कोमेक्ट करके जिरूर शेयर ही जिएगा तो मिलते हैं लेक्ट वीडियो में बाई बाई चैन्स